हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग जो है गाजर और मटर का पुलाव बनाएँगे और ये बहुत ही टेस्टी पुलाव बनकर तैयार होता है। तो देखिए, इसके लिए मैंने दो कटोरी गाजर, दो कटोरी मटर, दो चम्मच काली मिर्च और दो चम्मच नमक लिया है। और ये क्वांटिटी मैंने दो कटोरी चावल के हिसाब से ली है। तो देखिए, मैं दो कटोरी ऐसी जो होती है मीडियम साइज़ की, ये दो कटोरी चावल में ले रही हूँ। और मैंने इसके लिए ऑयल लिया है, रिफाइंड ऑयल लिया है इसको बनाने के लिए। तो ये तो इंग्रेडिएंट्स थे मेरे। तो अब हम जो है चावल को पानी से भिगो लेंगे और बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं भिगोना है, बस हाफ एन आवर के लिए, आधे घंटे के लिए आप इसको भिगो कर रख दीजिए और उसके बाद वॉश करके हम लोग चावल बनाएँगे, पुलाव बनाएँगे। और ये एक ऐसा पुलाव है जिसमें कोई प्याज, अदरक, लहसुन कुछ नहीं डलता, पर फिर भी बहुत टेस्टी पुलाव बनकर तैयार होता है। तो देखिए, ये मैंने पतीला रख दिया है गैस पर और इसमें मैं ऑयल डाल रही हूँ। और इस समय गाजर और मटर का सीज़न भी चल रहा है और गाजर जो है बहुत ही अच्छी होती है खाने में भी और इसमें काफ़ी मात्रा में फाइबर पाया जाता है और आई साइट के लिए भी बहुत अच्छी होती है और मटर में भी बहुत अच्छे प्रकार का प्रोटीन पाया जाता है। तो इसको पूरी सर्दी भर आप खाइए तो आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी। तो देखिए, मेरा ऑयल जो है गर्म हो रहा है, इसमें कुछ थोड़ा सा दिख रहा था काला काला, वो मैं निकाल रही हूँ इसमें से। तो देखिए, मैंने निकाल दिया। अब मैं ऑयल को गर्म कर रही हूँ थोड़ा सा और थोड़ा ऑयल गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें गाजर डालूँगी। देखिए, मेरा ऑयल गर्म हो गया है और गाजर को मैंने इसमें ग्रेट करके डाला है कद्दूकस से, जो मोटा वाला पार्ट होता है कद्दूकस का, उससे मैंने ग्रेट किया है और काट के नहीं डालना है आपको, तभी इसका टेस्ट अच्छा आएगा। तो देखिए, मैंने दो कटोरी इसमें गाजर डाल दी है और इसको अब मैं थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी ऑयल के साथ, हल्का सा इसको टॉस कर लूँगी इसको। बहुत ज़्यादा भूनने वगैरह की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा टॉस कर लेंगे इसमें। और फिर मैं इसमें दो कटोरी मटर डालूँगी। मटर को भी मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और ये फ्रोज़न मटर नहीं है, ये जो फ्रेश मटर इस सीज़न में आ रहे हैं यही डलेंगे इसमें। फ्रोज़न मटर से वो टेस्ट इस पुलाव में नहीं आएगा। तो गाजर मेरी थोड़ी सी सौते हो गई है, अब मैं इसमें मटर डाल दूँगी। और ये एक ऐसा पुलाव है कि जिसमें आपको, जिसके साथ आपको कोई भी सब्ज़ी बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको सिंपल धनिया की चटनी के साथ या प्लेन भी खाएंगी तो भी बहुत अच्छा लगेगा ये। देखिए, मैंने दो कटोरी गाजर इसमें डाल दी है। अब इसको सबको अच्छे से मिक्स करेंगे।
गाजर हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है तो बच्चे बड़े इसको ज़रूर खाएँ पूरी सर्दी भर तो बहुत फ़ायदा मिलेगा आपको इससे। चाहे आप हलवा बना के खाएँ, चाहे पुलाव बना के खाएँ, चाहे ऐसे रॉ खाएँ, चाहे अचार बना के खाएँ, लेकिन आप गाजर पूरे सर्दी भर खाएँ ज़रूर। देखिए, अब मैंने इसमें मटर डाल दिया और मैं इसमें जो है मैंने राइस को धो के रख लिया था चावल को और उसका मैं पानी पूरा निकाल दूँगी और अब मैं इसमें चावल डालूँगी। दो कटोरी जो मैंने वॉश करके रखे ये देखिए मैंने पानी इसका पूरा निकाल लिया है। आप इसमें चावल किसी भी टाइप का ले सकते हैं जो आपको खाना पसंद हो, ऐसा नहीं है कि आपको बासमती ही लेना है। आप कोई भी नॉर्मल राइस जो आप घर में खाते हो, आप उससे बना लोगे तो भी ये बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा। तो इसको भी मिक्स कर लेंगे सबके साथ, गाजर मटर के साथ। और अब मैं इसमें दो चम्मच नमक जो मैंने रखा था वो मैंने डाल दिया है। ये मीडियम साइज़ के चम्मच थे मेरे, बहुत बड़े नहीं थे। और दो चम्मच मैंने काली मिर्च डाली है। और ये ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं होगी, बहुत ही अच्छा से पुलाव में टेस्ट आएगा और बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होगा हमारे पुलाव। सबको मिक्स कर लेंगे अब हम। और मैंने इसमें दो कटोरी चावल लिए थे तो मैं इसमें चावल का डबल पानी नहीं डालूँगी। मैं इसमें साढ़े तीन कटोरी पानी डालूँगी और आधा कटोरी नहीं डालूँगी क्योंकि गाजर भी अपना पानी छोड़ती है तो गाजर में भी मॉइस्चर होता है तो इस वजह से मैं आधा कटोरी कम पानी डालूँगी इसमें। देखिए, मैं इसमें साढ़े तीन कटोरी पानी डालूँगी और फुल फ्लेम कर दिया है मैंने इस टाइम पे। ये तीन हो गए और आधी कटोरी और डालूँगी मैं। ये देखिए, मैंने फुल चार कटोरी नहीं डाला है, साढ़े तीन कटोरी डाला है। और ऑयल भी आप इसमें अपने हिसाब से डालेंगे, जितना आपको चावल में ऑयल पसंद हो। अगर ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा डालिए। इसलिए मैंने ऑयल की आपको कोई क्वांटिटी नहीं बताई है। अब मैं इसको फुल फ्लेम पे पकने दूँगी जब तक कि इसका सारा पानी रिड्यूस ना हो जाए। देखिए, अब सारा पानी इसका रिड्यूस हो गया है तो अब मैं जो है गैस का फ्लेम स्लो कर दूँगी और इसके ऊपर एक प्लेट रख के और इसको स्लो फ्लेम पे पकने दूँगी जब तक कि इसका सारा पानी रिड्यूस ना हो जाए। और चावल गल जाएगा, मटर भी गल जाएँगे इसमें। देखिए, अब पाँच सात मिनट हो चुके हैं तो अब मैंने ढक्कन खोला है। देखिए, हमारे चावल बनकर बिल्कुल रेडी हो गए हैं।
बहुत ही अच्छे चावल बनकर तैयार हुए हैं, देखने में भी बहुत सुंदर लग रहे हैं और खाने में तो बहुत ही टेस्टी हैं ये। आप इसको बनाइएगा ज़रूर। एक बार बनाएँगे तो आप इसको बार बार बनाएँगे। इतने अच्छे चावल बनते हैं ये खाने में। तो अब हमारे चावल बन के रेडी है और मैं इसकी प्लेटिंग कर लेती हूँ। और अगर आपको इसको जो है ढकना है ना फिर तो पूरा ना ढकिएगा, आप थोड़ी सी स्टीम इसमें से निकलने दीजिएगा, क्योंकि पूरा ढक देंगे तो चावल बिल्कुल गल जाएँगे बहुत ज़्यादा। तो अब मैंने देखिए इसकी प्लेटिंग कर ली है। मैंने इसको हरे धनिया की चटनी और ग्रीन चिली के साथ, हरी मिर्च के साथ सर्व किया है इसको मैंने। तो आप भी ये रेसिपी बनाइएगा ज़रूर और अपने घर में बच्चों बड़ों सबको खिलाइएगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।